यहाँ पर बादाम का एक टुकड़ा इसकी ब्लेड के अंदर फंस गया है, इस तरीके से बाहर निकल जाता है, फिर वो वापस अंदर नहीं जाता है। थोड़ा सा प्रेशर तो देना पड़ता है। बताऊंगा कि ये प्रोडक्ट इन सब चीज़ों में सक्सेसफुल है या नहीं है। हेलो गाइस, मैं हूं लोकेश और शॉपिंग विद लोकेश में आपका स्वागत है। मैं आप लोगों के लिए काफ़ी वैल्यू टू मनी प्रोडक्ट्स लेके आता रहता हूं। मेरा एक रिटेल स्टोर है, इस रिटेल स्टोर के ऊपर जो प्रोडक्ट मैं कस्टमर्स को सेल करता हूँ और जब जो सेल किया गया प्रोडक्ट है उसका जब कस्टमर फीडबैक आता है मेरे पास में, उसी कस्टमर फीडबैक के थ्रू मैं आपको बताता हूं कि ये प्रोडक्ट आपको परचेस करना चाहिए या नहीं परचेस करना चाहिए। आज हमारे पास में गणेश कंपनी का ये बिंगो चॉपर, इस प्रोडक्ट को हम यूज़ में लेके देखेंगे कि ये जो प्रोडक्ट है आपके लिए एक बेहतर प्रोडक्ट हो सकता है या नहीं हो सकता। सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम इसके अनबॉक्सिंग के साथ में। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, मैं इस टाइप की वीडियोज़ रेगुलर लेके आता रहता हूँ जो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। मेरे साथ अगर आप बने रहते हैं तो आपके लिए परचेजिंग करना थोड़ा सा ईजी हो जाता है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ GANESH BINGO CHOPPER को अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत ही अच्छे डिस्काउंट का लिंक मिल जाएगा। जैसे ही मैं इस चॉपर को ओपन करता हूँ, यहाँ पर मैं देखता हूँ कि इस टाइप का एक प्रोडक्ट हमारे सामने है। ठीक है, यहाँ पर पॉलीथीन से इसको बिल्कुल रिमूव कर देता हूँ मैं। वैसे रिटेल के अंदर मैंने इसे काफ़ी सेल किया है, मेरे पास में काफ़ी अच्छा फीडबैक है इस GANESH BINGO CHOPPER का, लेकिन फिर भी इसे यूज़ में लेके आज देखना ज़रूरी है। यहाँ पर अप्रोक्स आपको मिलता है 725 टू 750 ml का एक कंटेनर मिल जाता है। यहाँ पर आपको मिलता है एक लिड, एक लिड मिल जाती है आपको इस टाइप की, और अंदर की तरफ आपको तीन ब्लेड्स मिल जाती है। ये तीनों ही ब्लेड्स काफ़ी शार्प ब्लेड है, स्टेनलेस स्टील की ब्लेड है, काफ़ी लंबे टाइम तक चलने वाली ब्लेड है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप कुछ टाइम यूज़ में लो और उसके बाद में ये जो ब्लेड्स है आपकी ख़राब हो जाने वाली है, ऐसी कोई भी कंप्लेन नहीं आने वाली है। जैसे मैंने इसे लगाया, यहाँ पर तीन स्टील की ब्लेड है, उसके बाद में यहाँ पर एक लिड दे रखी है। अगर इलेक्ट्रिक चॉपर यूज़ में लेते हैं तो यहाँ पर आपको मिलती है एक मोटर, मगर यहाँ पर यह है एक मैकेनिकल चीज़। जैसे यहाँ पर लॉक और अनलॉक का सिस्टम दे रखा है, आप देख सकते हैं। जैसे ही मैं इसे अनलॉक करता हूँ तो ये इस तरीके से ऊपर हो जाता है। ठीक है, ये आपका पूरा गणेश का बिंगो चॉपर तैयार हो चुका है। इसे आप रिमूव भी कर सकते हैं, साथ ही साथ इस तरीके से इसे वापस से लगा भी सकते हैं। तो ये इस तरीके से चलेगा, आप देख सकते हैं इस तरीके से चलता है। तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एंटी स्किड बैकिंग मिल जाती है। तो ओवरऑल जो प्रोडक्ट है पूरा का पूरा कंप्लीट unbreakable है। इस बिंगो चॉपर के अंदर आपको कोई भी कलर ऑप्शन नहीं मिलेगा। कई बार क्या होता है, हम डोरी वाले चॉपर यूज में लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे मेरे पास में एक ये धागे वाला चॉपर है, तो कई बार इनमें चांसेस ये होता है कि हमारा जो धागा है वो ब्रेक होने के चांसेस रहते हैं, या फिर धागा जो है इस तरीके से अटक जाता है, इस तरीके से बाहर निकल जाता है, फिर वो वापस अंदर नहीं जाता है। तो यहाँ पर मेरे पास में काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको चॉप करके दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन चारों चीज़ों को मैं जल्दी से चॉप करके आपको बताऊंगा कि ये प्रोडक्ट इन सब चीज़ों में सक्सेसफुल है या नहीं है। सबसे पहले यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर थोड़ी सी बादाम रखी है, यहाँ पर हरी मिर्ची रखी है, यहाँ पर ऑनियन रखे हैं और यहाँ पर आपको टमाटर मिल जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम ड्राई फ्रूट के साथ में। ठीक है, तो उसके बाद में जैसे ही ये बादाम मैं इसके अंदर डालता हूँ, ये सारी की सारी बादाम इसमें मैंने खाली कर दी है। अब चॉपिंग स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि बादाम के अंदर ये जो चॉपर है हमारा सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा है। अगर थोड़ी सी बादाम की क्वांटिटी अगर मैं कम कर देता हूँ यहाँ पर, वापस से मैं अगर ब्लेड फिट करता हूँ इसके अंदर, अब अच्छे से वर्क कर रहा है ये वाला चॉपर, आप खुद देख सकते हैं बहुत बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा है, पर वापस से अटक गया ये। तो बादाम के लिए ये जो चॉपर है आपका बिल्कुल भी सक्सेसफुल नहीं है ये। हालांकि इसने बादाम को चॉप कर दिया, आप खुद देख सकते हैं यहाँ पर बादाम का एक टुकड़ा इसकी ब्लेड के अंदर फंस गया है और जो है ये इस वजह से प्रॉपरली वर्क नहीं कर पा रहा था। ठीक है, तो मैं इस बादाम को सारी की सारी जो बादाम है इसे यहाँ पर निकाल देता हूँ। हालांकि इसने काफ़ी अच्छे से चॉप किया तो है, लेकिन मुझे मज़ा नहीं आया। ऑनियन पे सक्सेसफुल है या नहीं है, तो यहाँ पर मैं इस ऑनियन के चार टुकड़े कर लेता हूँ। सबसे पहले शुरुआत करनी होगी हमें ब्लेड लगाने से। यहाँ पर मैं ब्लेड लगा देता हूँ। ऑनियन के मैंने चार टुकड़े यहाँ पर डाल दिए हैं। दूसरा ऑनियन भी मैंने ले लिया है। उसके बाद में मैंने यहाँ पर चॉपर लगाया। अब मैं आपको बताऊंगा कि ये प्याज पर ऑनियन पे किस तरीके से सक्सेस होता है या नहीं होता है। हो सकता है कि ऑनियन के जो टुकड़े हैं वो काफ़ी बड़े हो गए हैं मेरे से, इस वजह से ये बार-बार इसके अंदर फंसे जा रहे हैं। थोड़े से अगर इसके टुकड़े थोड़े से और बारीक कर दिए जाएं। अब शुरुआत करते हैं ऑनियन को चॉप करने से। थोड़ा सा प्रेशर तो देना पड़ता है शुरुआत में, मगर अब प्रेशर की आवश्यकता नहीं है। वाह, मुझे लग रहा है काफ़ी अच्छा चॉप हो गए हैं ऑनियन हमारे। वाह, बहुत ही शानदार काम किया है इसने ऑनियंस के ऊपर, बहुत ही तरीके से, बहुत ही इजीली, मतलब दो बड़े प्याज, दो बड़े ऑनियन पूरे कंप्लीट इसने बहुत ही बेहतरीन तरीके से चॉप कर दिए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पूरा चॉपर जो है ऑनियन के ऊपर बहुत अच्छे से वर्क किया है इसने। वापस से फिर से ब्लेड लगा के अब शुरुआत करते हैं हम टमाटर के साथ में। थोड़ा सा आंखों में पानी आ गया भैया, प्याज थोड़े तीखे ज़्यादा ही हैं। चार टुकड़े मैंने इस टमाटर के कर दिए। तीन टमाटर हम ले रहे हैं। एक टमाटर के मैंने चार टुकड़े किए हैं, चार बार कट किया है एक टमाटर को।
अब टमाटर की कंडीशन आपको जल्दी से बता देते हैं। वाह, टमाटर को भी इसने कुछ ज़्यादा मतलब इस तरीके से होता है ना, बिल्कुल मतलब अच्छे से एकदम परफेक्ट तरीके से चॉप करना, वो बहुत ही अच्छी तरीके से इसने चॉप किया है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे कट्स हुए हैं इसके अंदर, बहुत ही शानदार तरीके से चॉप किया है इसने टमाटर को। यहाँ पर हम ले लेते हैं ग्रीन चिली। मेरे पास में यहाँ पर पांच ग्रीन चिली है। यहाँ पर भी थोड़े से कट्स लगाकर मैं आपको बताऊंगा कि ग्रीन चिली को किस तरीके से कट करता है। सबसे पहले ब्लेड लगानी है मुझे यहाँ पर, उसके बाद में यहाँ पर मैं इसके टुकड़े इसमें डाल देता हूँ। ठीक है, अब ग्रीन चिली को देखते हैं कि ग्रीन चिली को किस तरीके से चॉप करता है ये हमारा गणेश का बिंगो चॉपर। यहाँ पर देख सकते हैं ग्रीन चिली को बहुत ही परफेक्ट चॉप किया है, आप खुद देख सकते हैं। इसको सबसे पहले मैं इसमें खाली कर देता हूँ। मेरे हिसाब से ये बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आप डेली यूज़ के अंदर अगर चॉपिंग का काम करते हैं तो ये काफ़ी इजी चल रहा था, काफ़ी स्मूथ चल रहा था। स्टार्टिंग में थोड़ा सा एक दो बार जब इसके रोटेशन होते हैं तब थोड़ा सा आपको यहाँ पर दम लगाना पड़ता है ऊपर की तरफ। उसके अलावा ओवरऑल क्वालिटी जो है इसकी काफ़ी अच्छी है, तो आप इसे बेझिझक परचेस कर सकते हैं। अगर डेली यूज़ के अंदर आप चॉपिंग करते हैं तो ट्रेडिशनल डोरी चॉपर्स की तरह आपको रस्सी की जो है प्रॉब्लम नहीं आने वाली। मान के चलिए अप्रॉक्स आपको 300 टू 350 तक की रेट में मिल जाता है। तो ड्राई फ्रूट में थोड़ा सा ये जो है अटक गया था, बिकॉज हो सकता है जो बादाम मैंने यूज़ में लिए वो थोड़ी सी सीम गई हो बिकॉज, लेकिन फिर भी ओवरऑल जो है इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। ये पैसा वसूल आइटम है, आप इसे बेझिझक परचेज कर सकते हैं। इस टाइप की वीडियो जनरली लेके आता रहता हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कीजिए, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।